हर उस दोशी वक्ति पे कारवाई होनी चाहिए जिसकी लापरवाही की वज़ा से या जिसकी गैर जिम्मेदारी की वज़ा से इतना बड़ा हाथसा हुआ है भई इस हाथसे में कल को कोई बहुत बड़ी घटना भी घट सकती थी पर अगर कोई ऐसी घटना नहीं घटी पर उसके बावजूद जो नुकसान हुआ है और बार-बार में छवी की बात करता हूँ बिहार इनी कारणों की वज़ा से देश में विदेश में गलत कारणों से सुर्खियां बनता है कभी हमलों का पुल हवा से गिर जाता है कभी निर्मान होते हुआ पुल का एक बड़ा हिस्सा पानी में ढह जाता है कभी यहाँ पे बांध चुहे कुतर जाते हैं यही कारण है कि बिहार और बिहारीों को इतनी हीन भावना से दूसरे प्रदेशों में देखा जाता है। इस छवी को बर्बात बनाने में और बेहारियों की छवी को बर्बात करने की एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी लगबग पिछले दो दशक से रहे हमारे मुख्यमंत्री जी की है न उनी के कारेकाल में यह हो रहा है आज हम लोग मुजफर पूर गए वहाँ पे कल खुले आम लिन दहाडे गोली मारकर हत्या कर दी गए आप बताईए जिस प्रदेश में आँख खुलने से पहले अलग-अलग जिलों में हत्याए हो रही है सुर्किया हमारा प्रदेश सिफ हत्या को लेकर अपरन को लेकर डेकैती को लेकर भश्टाचार को लेकर पुल गिरने को लेकर वान तूटने को लेकर, पुलिस्थाने में पड़ी हुई शराब के गाइब हो जाने को लेकर, जब इनी बातव को लेकर जब सुर्क्या हमारा प्रदेश बनता हो, यही कारण है कि राश्ट्रियय स्तर पर अंतराश्ट्रियय starters पर प्रदेश की च्छवी खराब होती है, ऐस का में एक हाधसा हुआ कम से कम इस बात का संतोश ship लोगों को कि प्रधान मंत्री सबसे पहले पहुंचे वहाँ पर रेल मंत्री तियम करके उन्हों ने सट्य जानने का उन्होंने प्रयास किया मेरे मुख्य मंत्री की एक तस्वीर कोई दिखा दे जो किसी ऐसे हाथसे पर गए हो घटना सल पर या कहीं पर हत्या हुई हो भले इनी के ही महत्वकांची परियोजना की डिलाई की वज़ा से शराब बंदी से ही कहीं पर कोई हत्या हुई हो कोई एक पीड़ित परिवार से मुख्यमंद्री जी ने आज तक जाके मिलना जरूरी समझा तो ऐसे में जब मुख्यमंद्री के पास फुरसत ही नहीं है बिहार और बिहार की योजनाओं पर ध्यान देने की परिनाम स्वरूप अधिकारियों का मनोबल है उदासीनता है कारण जो भी है पर इस तरीके की घटनाएं घट रही है जिस पे हर दोशी के ओपर सक से सक कारवाई होनी चाहिए एक तरव जो मुख्यमंद्री बिहार में पुल नहीं बना पारे वो विपक्षी ब्रिज कायम कर रहे है विपक्षी एकता का ब्रिज है ना ये भी ऐसे ही धराशा ब्रिज है जिस तरीके से इस पुल का हर्श हुआ है वही हर्श इनकी तथा कते विपक्षी एक तब विपक्ष के लोग एक साथ आके तस्वीरे जरूर खिचा सकते हैं और वो तस्वीरे आजसे नहीं भई हम लोग 2014 से देखते आए लगातार बार बार ये लोग तस्वीरे खिचवाते हैं एक दूसरे के साथ हाथ पकड़कर पर उसके बाद जब चुनाव आते हैं तब तक ये भानुमती का कुन्वा बंते-बंते बिखर जाता है ये फिर से धराशाई इसी तरीके से ही होगा और विपक्षी एक्ता बंढ़ी बंदे को बेड़ा इए व्यपक्षी एक्ता की जहां तक आपने बात की भई महत्वकांशा है इतनी हैं कई राज्यों के मुख्यमंत्री का आपने जिक्र किया वो ऐसे मुख्यमंत्री हैं जो प्रद्धान मंत्री बनने की रेश में हैं वो ऐसे मुख्यमंत्री हैं जिनकी अपनी महत्वकांचा रोल सा इतनी ज़ादा हावी हैं कि वो किसी दूसरे दल के साथ गड़बंधन करकर किसी दूसरे का नेतरद्व सुईकार करें ये और खास तोर पर बिहार के मुख्य मंत्री का नेत्रुट ना विपक्षी दल के नेता सुईकार करने वाले हैं ना ये देश की जनता सुईकार करने वाले हैं मैं बार-बार दोराता हूँ जब बिहार की जनता नहीं इनको निकार दिया। जब बिहारियों नहीं इने अपना मुख्य मंत्री नहीं माना तो देश के लोग इनको अपना प्रधान मंत्री मानेंगे ये हो ही नहीं सकते। लोग सभा के चुनाओं अब समीब है और पूरी तरीके से पाटी अब चुनावी मोड में उतर गई है तमाम तैयारी पुना आप लोग गडबंधन पे सवाल पूचें उससे पहले मैं बोल दूँ कि गडबंधन चुनाओं के वक्त तै किया जाएगा किसके साथ होना है नहीं होना है कितनी सीटों की मांग रखूं यह सार्वजनिक करने अगर पहले मैंने कर दिया तो मैं गडबंधन धर की मर्यादा को मैं तोड़ूंगा यह ऐसे विशें हैं जो गडबंधन के भीतर चर्चा होनी जादा जरूरी है बहराल में कई विबेन मीडिया प्लाटफॉर्म के माध्यम से मुझे भी जानकारी प्राप्त होती है कि मुझे कितनी सीटे दी जा रही है तो कौन सा दल कितनी सीटों पर चुनाओ लड़ने के बात कर रहा है हकीकत यह है कि अभी सीटों को लेकर किसी भी गडबंधन में कहीं पर कोई चर्चा नहीं है सही समय पर जब यह चर्चा पूरी हो जाएगी वह सब के साथ सारवजनी कर दी जाएगी फिलाल जो क्यास लगाए जा रहे हैं मैं पूरी अथौरिटी के साथ कहता हूं कि वह सब गलत है भाई हमारी तो हाजीपूर हमारे पिदा की सीट रही है हम के छोड़ेंगे हमको अर्णने की जरुवत क्या है भाई इसमें अर्णने की क्या बात है